हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के कुछ अभी के लेटेस्ट वीडियो जिनका नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचा है तो इन सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड एक और चैनल है फ्री Stock Market Classes, इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आए बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कल के दिन के हिसाब से, यस आप सभी लोगों को पता है फ्राइडे के बाद सैटरडे संडे दो दिन का गैप पड़ जाता है एंड उसके बीच में भी कुछ इंपॉर्टेंट खबरें आती रहती है। सो, यहाँ पे कल के दिन के हिसाब से आप लोगों ने कौन से स्टॉक्स के ऊपर फोकस रखना चाहिए जहाँ पे आप लोगों को हलचलें देखने को मिल सकती है। कुछ स्टॉक्स ऐसे जिनसे रिलेटेड जो खबरें सामने आई है वो पॉजिटिव खबरें हैं, तो वहाँ पर शायद से थोड़ा बहुत अच्छा खासा माहौल बनते हुए देखने को मिल सकता है एंड कुछ खबरें हैं पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड वो नेगेटिव खबरें, तो नो डाउट वहाँ पे हम लोग को प्रेशर भी देखने को मिल सकता है। सो, एक एक स्टॉक को अभी हम लोग यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत यहाँ पे करेंगे दोस्तों निफ्टी फिफ्टी से। फ्राइडे के दिन बहुत अच्छी खासी हम लोग को गिरावट देखने को मिली थी बहुत समय के बाद तीन परसेंट के आसपास। एंड अगर हम लोग अमेरिकन बाजार की भी बात करें तो अमेरिकन बाजार भी लगभग लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा तो क्रैश यहाँ पे हो चुका था। डो फ्यूचर्स ने ऑलरेडी हम लोगों को अंदाज़ा दिया था कि अमेरिकन बाजार में भी गिरावट यहाँ पे होने वाली है। दोस्तों अभी हम लोगों की जिम्मेदारी अभी और बढ़ चुकी है, किससे related? Major global indices. Yes, दुनिया भर के जितने भी बड़े बाजार है अगर आप लोग देखोगे तो उनके ऊपर अभी आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। एंड खास करके किन के ऊपर पता है? यूरोपियन मार्केट्स के ऊपर। यूरोपियन मार्केट जो हमारे बाज़ार जब चलते हैं आप लोगों को पता है कि यहाँ पे ड्यूरिंग द मार्केट ही जब बारह बज जाते हैं, साढ़े बारह, एक डेढ़ बजे के आसपास हम लोग को यूरोपियन मार्केट ओपन होते हुए देखने को मिल जाते हैं एंड वहाँ पे हम लोग को हमारे बाजार में भी रिएक्शंस देखने को मिल जाते हैं। एंड यूरोपियन मार्केट के लिए फिलहाल हम लोगों को बैड खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है, बुरी खबर देखने को मिल रही है। सो रीज़न क्या है? देखिए यूरोपियन मार्केट में प्रेशर क्यों है? चलो यूरोपियन क्यों, पूरे दुनिया में प्रेशर क्यों है? तो साउथ अफ्रीका में जो कोविड का जो एक नया वेरिएंट हम लोगों को आइडेंटिफाई होते हुए देखने को मिला है, सो दुनिया भर में हम लोग को इससे रिलेटेड प्रेशर देखने को मिला है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज़, क्या इनमें वायरस आया था तो नहीं, फिर भी इनमें हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग प्रेशर देखने को मिला था, गिरावट देखने को मिली थी। पर दोस्तों अभी यहाँ पे न्यूज़ सामने आ चुकी है कि जो साउथ अफ्रीका का जो वेरिएंट है, राइट, जो कोविड का नया वेरिएंट है वो कुछ कंट्रीज़ में पाया गया है। वो कौन सी कंट्रीज़ है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा एंड उसमें से अगर देखा गया तो तीन से चार कंट्रीज़ यूरोपियन कंट्रीज़ भी है। सो नो डाउट यहाँ पे उन कंट्रीज़ के मार्केट के ऊपर आप लोगों ने कल के दिन फोकस जमा के रखना है। सो सो उसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ आती है तो आप लोग देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया। सो ऑस्ट्रेलिया का भी जो बाज़ार रहता है आप चाहो तो उसको भी स्टडी कर सकते हो, सिर्फ देखने के लिए कि क्या रिएक्शन देखने को मिल रहा है।
देन अगर हम लोग सेकंड कंट्री की बात करें तो दोस्तों वो सेकंड कंट्री है इटली। यस, इटली में भी हम लोगों को यहाँ पे सामने आते हुए देखने को मिल रहा है कुछ फैमिली मेम्बर्स यहाँ पे, जिसमें कुछ स्कूल के बच्चे भी हैं, राइट, उनमें भी हम लोग को वो पॉजिटिव, वो टेस्ट उनका पॉजिटिव है एंड जो वेरिएंट मिला है वो साउथ अफ्रीका से आया हुआ वेरिएंट देखने को फिलहाल मिल रहा है। देन दोस्तों अगर देखा गया तो जर्मनी एक और यूरोपियन कंट्री इटली के बाद, तो इसके ऊपर भी आप लोगों ने क्या करना है, कल के दिन यहाँ पे ज़रूर इनका जो बाज़ार ओपन रहेगा इसके ऊपर फोकस ज़रूर रखना है। नीदरलैंड, हॉलैंड आप चाहो तो बोल सकते हो, इनके ऊपर भी फोकस रखना है। ब्रिटेन, ब्रिटेन का भी नाम, यूनाइटेड किंगडम का भी नाम दोस्तों सामने आ चुका है। फिलहाल तो दो केसेस आइडेंटिफाई हो चुके हैं जो नया वेरिएंट है। सो ब्रिटेन के मार्केट ये भी हम लोगों को कल डिस्टर्ब थोड़ा सा होते हुए तो ज़रूर देखने को मिल सकते हैं। इसराइल की बात करें उसको भी देख सकते हैं, हांगकांग देख सकते हो। उसी के साथ साथ एक और हम लोगों को कंट्रीज़ देखने को मिल रहा है, बोट्सवाना है, उसी के साथ साथ बेल्जियम है। सो ये कंट्रीज़ के ऊपर क्या करना चाहिए आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए। अभी यूरोपियन कंट्रीज़ है उनके ऊपर ज़्यादा फोकस रखो, क्योंकि अमेरिका के बाद यूरोपियन कंट्रीज से आने वाला प्रेशर हमारे मार्केट के ऊपर प्रभाव ज़रूर डाल लेता है। सो ज़रूर आप लोगों ने उस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि यूरोपियन बाज़ार जब खुलेंगे, न्यूज़ चैनल के ऊपर भी आप लोग देखोगे कल इसकी चर्चा बहुत ही ज़ोरों शोरों से होगी कि यूरोपियन मार्केट खास करके जिनका नाम सामने फिलहाल आ रहा है कि वहाँ पर हम लोग को केसेस देखने को मिल रहे हैं, सो वहाँ पे बाज़ार ओपन कैसे होते, प्रेशर के साथ होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं, तो ज़रूर उसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस बना के रखना है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम लोग बात करें फिल फिलहाल का जो माहौल हम लोग जो कहते हैं, राइट, सो फिलहाल का जो माहौल है वो कैसे हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे बेरिश देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे जो गिरावट हम लोगों को देखने को मिली थी फ्राइडे का जो दिन हम लोगों को देखने को मिला था, सो अगर वो कंटिन्यू हुआ तो कौन कौन से स्टॉक्स के ऊपर हम लोगों ने फोकस रखना है, चलो उसके ऊपर आ जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए पीवीआर, ठीक है, तो स्पेलिंग मिस्टेक थोड़ी सी हो सकती है, उधर फोकस मत रखना। ये देखिए पीवीआर में क्या हुआ था, 10-11% की गिरावट हम लोग को देखने को मिली थी, तो ज़रूर इसके ऊपर फोकस रखना क्योंकि इनके नंबर्स भी खराब थे। तो क्या यहाँ पे दाव लगाना ठीक रहेगा? एक छोटा सा डेड कैट बाउंस आ जाता है ऐसा जंप, राइट, बट वो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी नहीं रहती, मैं ऑलरेडी आप लोगों को साफ शब्दों में बता चुका हूँ। देन आइनॉक्स के ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए, यहाँ पे भी गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है, छोटा मोटा जंप आ सकता है, फंसना नहीं है। मैं क्लियर कट एक सेपरेट वीडियो भी बना चुका हूँ। इरोस इंटरनेशनल, इसके ऊपर फोकस रखना, देखना है हमारे बाजार की स्थिति कैसे रहती है। होटल इंडस्ट्री, उसके ऊपर फोकस रखना, जिसमें इंडियन होटल बहुत ही पॉपुलर नाम है, ये तो सवा ग्यारह परसेंट गिरा था। नेक्स्ट अगर बात करें तो एविएशन सेक्टर का नंबर वन कंपनी साढ़े नौ टक्का गिरा था, इंटरग्लोब एविएशन। स्पाइस जेट की बात करें तो इसमें भी हम लोगों को बहुत बड़ी गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी, आप देख सकते हैं लगभग साढ़े सात परसेंट। तो ये स्टॉक्स भी आप लोगों के रडार के ऊपर ज़रूर होने चाहिए। मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ कि यहाँ पे शॉर्ट करो, बाय करो, कुछ भी नहीं, बट ये सीखना है आप लोगों ने सबसे पहले।
फर्स्ट ऑफ ऑल अगर निफ्टी में हम लोग को प्रेशर देखने को मिला, राइट, तो इन स्टॉक्स में भी हाई चांसेस है कि प्रेशर के साथ ही ये स्टॉक्स हम लोग को ओपन होते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पे जो प्रेशर है तो किसी लिए तो एक फ़ायदेमंद चीज़ भी साबित हो सकती है, एंड वो कौन है, निफ्टी फार्मा। आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे जो फार्मा कंपनीज है वो मतलब ये जो इशू जितना लंबा चलेगा उतना ही उन लोगों के लिए अच्छी बात है। सो इसीलिए जो फार्मा वाले कंपनीज है जैसे कि एस्ट्राजेन है, डिवीज लैबोरेटरीज है, डॉक्टर लाल पाथ है, मेट्रोपोलिस है, राइट, इन कंपनीज के ऊपर कैडिला हेल्थ केयर है, ये सारे कंपनीज क्या होने चाहिए आपके रडार के ऊपर यहाँ पे होने चाहिए। अपोलो हॉस्पिटल जैसी कंपनियाँ, राइट, ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को डिस्कस कर चुका हूँ कि इन कंपनीज के लिए ये खबर जितनी बढ़ेगी, जितना बड़ा खबर ये होता रहेगा उतना ही इन लोगों के लिए अच्छा है। फाइजर भी आती है ऑब्वियसली, कुछ नाम यहाँ पे छूट सकते हैं, बट मेन क्या करना है कि फार्मा कंपनीज को यहाँ पे इस खबर का बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, तो इनके ऊपर फोकस आप रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें एक विदेशी कंपनी, हमारे मार्केट में तो नहीं है, नैस्डैक में है, मॉडर्ना। तो दोस्तों मॉडर्ना ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि ये जो नया वेरिएंट है ना, हम लोग इससे निपट सकते हैं, 2022 तक हम लोग इससे रिलेटेड वैक्सीन भी डेवलप कर लेंगे। सो ये स्टेटमेंट के बाद मॉडर्ना का स्टेट, अ, मतलब स्टॉक है वो ऑलरेडी हम लोग को 20% से ज़्यादा भागते हुए देखने को मिला था। अभी स्टेटमेंट के बाद क्या यहाँ पे और बड़ी तेज़ी आएगी, तो सिर्फ मॉडर्ना के ऊपर आप लोग कल के दिन फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कुछ छोटे छोटे फटाफट स्टॉक्स कवर कर लेते हैं। ट्राइडेंट लगातार तेज़ी दिखा रहा है, जरूर फोकस सिर्फ बना के रख लेना। रिलायंस इंडस्ट्री, रिलायंस से रिलेटेड कुछ खबरें हैं, जैसे कि सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें रिलायंस के जियो ने भी दोस्तों, यस रिलायंस के जियो ने भी 21% जो उनका जो टैरिफ रहता है वो हम लोग को हाइक करते, प्राइजेस हाइक होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका था, एयरटेल ने किया, वोडाफोन ने किया, सो रिलायंस जियो का भी नाम आज नहीं तो कल नहीं तो परसों आपको हफ्ते भर में ये न्यूज़ सामने आएगी। लीजिए न्यूज़ सामने आ गई दोस्तों, रिलायंस के जियो ने भी यहाँ पे क्या कर लिया, अपना प्राइस यहाँ पे बढ़ा दिया। अभी सारे प्लान्स आप लोगों को महंगे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। प्लस रिलायंस में हम लोग को एक पॉजिटिव न्यूज़ भी देखने को मिली थी गैसिफिकेशन से रिलेटेड। आप लोगों को पता है वो सेपरेट यूनिट करेंगे, क्या पता वो आगे जाके लिस्ट भी करवा सकते हैं, स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टर भी ला सकते हैं, तो वो भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है। एंड पीडीएफ, पीडीएफ मतलब प्रमोटर डीएस एफ एस, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा माल बढ़ा रहे हैं, तो फोकस आप लोग जरूर यहाँ पे मेंटेन कर सकते हो। ITC की बात करें तो इसको भी रडार के ऊपर रखना। देखा गया तो ये कोई फ्रेश न्यूज़ तो नहीं है, थोड़ा सा ऑलरेडी हो चुका है, but still okay fine. ITC to acquire 16% stake in a Mother Sparsh. So ये एक पॉजिटिव खबर है, नो डाउट आप लोग चाहो तो ITC के ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। नेक्स्ट अगर बात करें, आरबीआई ने जो फैसला लिया है 26% तक प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे हो सकती है। अगर 15 साल के बाद अगर हम लोग बात करें बैंकिंग, तो पूरे बैंकिंग स्टॉक्स के ऊपर फोकस रखना है, प्राइवेट बैंक सा, नो पब्लिक बैंक, एंड उसमें इंडसइंड बैंक के ऊपर खास फोकस रखना है एंड कोटक महिंद्रा बैंक के ऊपर, क्योंकि ये जो स्टॉक्स थे वहाँ पे हम लोग को ज़्यादा ये अनबन होते हुए देखने को मिलती थी, छब्बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट। कोटक का तो ऑलरेडी है, तो अभी आगे की कोई चिंता नहीं है। इंडसइंड बैंक की बात करें तो ये 16 का 26 कर सकते हैं, बट मैं ऑलरेडी वार्न कर चुका हूँ आप लोगों को कि अगर ये 16 का 26 करने के लिए बाइंग करेंगे तो स्टॉक भागेगा, तो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना है, बिकॉज कंपनी के फाइनेंशियल्स, नंबर्स, एनपीए, पीएनएल।
प्रोविजनिंग में कोई इंप्रूवमेंट नजर नहीं आया। ये एक न्यूज़ है, ठीक है, उसका फायदा ट्रेडर्स लोग उठा सकते हैं, इन्वेस्टर के लिए ये बाकी की चीज़ें क्लीन होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को इससे रिलेटेड वार्न भी कर चुका हूँ, बट ये स्टॉक कल आप लोगों के रडार के ऊपर होने चाहिए। देन एक और स्टॉक वेदांता। तो दोस्तों वेदांता के और से एक और खबर सामने आ रही कि प्रमोटर और माल खरीदने की बात कर रहे हैं। अब ये और माल खरीद के क्या डी लिस्टिंग करेंगे या डी मर्जर करेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। सो ये तो मतलब देखा गया ना तो प्रमोटर माल खरीदते ना तो एक बहुत पॉजिटिव साइन होता है, बट वेदांता के केस में कुछ समझ में नहीं आ रहा, इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है। अगर आप इनके चार्ट पैटर्न्स को ओपन करके देखोगे समझ में नहीं आता, ज़बरदस्त तेज़ी, कंसोलिडेशन, ज़बरदस्त तेज़ी, ज़बरदस्त गिरावट, राइट। अभी पिछले दिन की बात करें चार परसेंट गिरावट, ये तो मार्केट में प्रेशर था इसीलिए, बट बहुत ही ज़्यादा ये स्टॉक अच्छे न्यूज़ में भी डिस्टर्बिंग रहता है, क्योंकि इसके पहले भी एक बहुत बड़ा इवेंट इन्होंने करने की कोशिश की थी डी लिस्टिंग, जहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर का बहुत बड़ा नुकसान होने वाला था। तीन सौ, साढ़े तीन सौ वाला स्टॉक अस्सी रुपये के आसपास, eighty five, eighty seven something promoter माल खरीदना चाहते थे, thanks to the L I C, वरना ये कंपनी रिटेलर्स के मतलब हाथ से चली जाती। ऐसी कोई बात नहीं, आप लोग चाहो तो अपना स्टॉक होल्ड भी कर सकते थे, बट अल्टीमेटली जो सेटल करने के लिए जो प्राइस होता था वो आपके फेवर में ज़्यादा नहीं होता था। बात करेंगे जीएसटी की। यस, जीएसटी से रिलेटेड सवाल आ रहे हैं सर। जीएसटी काउंसिल, जीएसटी काउंसिल नहीं, जीओएम की जो बैठक हम लोगों को देखने को मिल रही थी ग्रुप ऑफ मिनिस्ट्री की, तो उसका हुआ क्या 27 तारीख को जो थी, तो दोस्तों ये जो बैठक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी वो हो गई है डेफर। डेफर मतलब पोस्टपोन यहाँ पे हो चुकी है। एंड जो जीएसटी काउंसिल की जो बैठक रहती है नेक्स्ट मंथ में, उसमें डायरेक्टली फैसला हो जाएगा कि जो चार रेट्स है उसको हटाकर तीन करेंगे या फिर कोई नए रेट्स लगाने हैं या नहीं लगाने हैं। एंड बाकी के ऊपर भी जो रिवाइज रेट्स की बातें चल रही थी, सो डायरेक्टली अभी हम लोगों को नेक्स्ट दिसंबर मंथ में ही इससे रिलेटेड बातें पता चल जाएगी। सो ये पोस्टपोन हो चुकी है। सो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, गूगल के ऊपर अवेलेबल है न्यूज़। नेक्स्ट बात करेंगे टाटा मोटर। टाटा मोटर आपके रडार के ऊपर होना चाहिए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पता है, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, सेमीकंडक्टर के लिए 2200 करोड़ का, यस 2200 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने की बात यहाँ पे टाटा मोटर ऑलरेडी कर चुकी है। हो भी सकता है, मतलब रिपोर्ट्स के जरिए खबर सामने आ चुकी है। एंड सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो खबर अभी सामने आ रही है, तो फोर्ड आप लोगों को पता है, तो फोर्ड की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो फोर्ड के यहाँ पे दो, यस दो फैक्ट्री हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलती है, किधर, इंडिया में। सो वो फिलहाल यहाँ पे टाटा मोटर खरीदने की बात यहाँ पे कर रही है उन फोर्ड से रिलेटेड। सो ये भी एक पॉजिटिव खबर है। अब मैं एक बार चेक कर लेता हूँ नीचे अवेलेबल है या नहीं, शायद से अभी तक ये न्यूज़ आई नहीं, कल तक शायद से आ जाएगी। सो ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है, वो कभी भी सामने यहाँ पे आ सकती है। अभी तक तो फिलहाल तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है, बट कल से शायद से आप लोगों को ये न्यूज़ मिल जाएगी। सो, इस न्यूज़ के चलते टाटा मोटर के और ज़रूर फोकस आप लोगों ने बना के रखना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे Macrotech developers, LODHA builders, right, बहुत ही रिस्की स्टॉक है मेरे पोर्टफोलियो का, अच्छे रिटर्न्स दे रहा है, भयंकर रिस्की, मैं बार बार बता रहा हूँ आप लोगों को।
तो एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ सामने आ रहा है कि माइक्रोटेक डेवलपर्स LODHA बिल्डर ने एस्टिमेट किया कि बीस हज़ार करोड़ तक का ये बिजनेस करने वाले हैं। कहाँ पे? बेंगलुरु में। सर बेंगलुरु में तो इनकी साइट्स है नहीं। यस, वही तो उनका प्लान है। सो LODHA बिल्डर्स, मैक्रोटेक डेवलपर्स, यहाँ पे उन्होंने बताया कि वो बेंगलुरु मार्केट में यहाँ पे एंटर करने की बात यहाँ पे कर रहे हैं। एंड जो एनुअल सेल्स बुकिंग की अगर हम लोग बात करें, बीस हज़ार करोड़ तक का टारगेट रखा है, बहुत बड़ा टारगेट है। So Macrotech developer LODHA builder बहुत ही पॉपुलर है, खास करके वो मुंबई में हम लोगों को देखने को मिलता है। साउथ बॉम्बे की अगर हम लोग बात करें, मुंबई की बात करें, एंड उसके बाद पुणे में हम लोग को एंटर होते हुए देखने को मिला, अभी बेंगलुरु में एंटर होते हुए देखने को फिलहाल यहाँ पे मिल रहा है। सो, ज़रूर आप चाहो तो LODHA बिल्डर के और फोकस यहाँ पे बना के रख सकते हो। मेरा कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं है, बट येस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में बहुत ही रिस्की है, बट मेरा पैसा ऑलरेडी डबल तो हो चुका है। देख लेते हैं अभी आगे का डेवलपमेंट कैसा रहता है। फिलहाल ये गिरावट वाले माहौल में तो रियल एस्टेट की तो और भी बैंड बच सकती है। नेक्स्ट बात करेंगे, छोटा सा खुशी का माहौल पीएनबी में देखने को मिल सकता है, जिसका फायदा ट्रेडर उठा सकते हैं। प्लीज़ इन्वेस्टमेंट की न्यूज़ नहीं है। तो इनका पैसा फंसा हुआ था, इसके चलते इनको थोड़ा सा पैसा मिल चुका है, कितना 200 करोड़ मिल चुका है। तो अच्छी बात है, ट्रेडर लोग थोड़ा बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। इन्वेस्टर ने प्लीज़ ऐसे स्टॉक से दूर ही रहना अच्छी बात है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों, तो ये कौन सी कंपनी है? PAYTM। यस, PAYTM के नंबर्स तो हम लोगों ने देख लिए। नंबर कैसे रहे? नंबर देखिए निगेटिव नहीं है, वो लॉस रहेगा ये तो मैं आपको आज भी बता सकता हूँ। कब? क्वार्टर थ्री के भी नंबर लॉस में है, फोर के भी लॉस में है, बट फिलहाल मार्केट क्या चेक करता है पता है कि इनका सेल्स कितना हुआ है, रेवेन्यू कितना है। रेवेन्यू में अच्छी जंप है, साठ सत्तर परसेंट की जंप है अप्रॉक्सीमेटली। तो मार्केट इस चीज़ को भी ज़रूर यहाँ पे कंसिडर कर सकता है। तो PAYTM के नंबर को ज़रूर चेक कर लेना। जोमेटो में भी आप लोगों ने देखा होगा कि जंप हम लोगों को देखने को मिली थी। वाई? लॉस में है कंपनी, आगे भी लॉस में ही रहेगी, बट उनके जो सेल्स है, रेवेन्यू है, वो यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस रखे हुए हैं कि वो बढ़ेंगे। सो PAYTM के ऊपर भी कल आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। ये कुछ स्टॉक्स है जिसके ऊपर आप लोगों ने क्या करनी चाहिए, एक वॉच लिस्ट बना के रखनी चाहिए। सुबह होते ही सवा नौ बजते ही ज़रूर इनके ऊपर आप लोगों का फोकस होना चाहिए कि ये स्टॉक्स कैसे यहाँ पे चल रहे हैं। सो, आशा करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो से भी कुछ सीखने को मिला होगा एंड एफर्ट्स अच्छे लगे होंगे तो चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।